प्रधान मंत्री मोधी ने शनिवार को नई दिल्ले स्थित हैदराबाद हाउस में बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना के साथ दुपक्षिय वारता की प्रदेश मंत्राल की प्रवक्तार रधीर जैस्वाल ने कहा पियम मोदी ने बांग्लादेश की प्रधार मंत्री के गर्म जोशी से स्वागत किया और कहा कि 2019 से दोनों नेताओं के वीच दस बार मुलाकात हो चुकी है शेक हसीना ने राजगार्ड में जाकर महत्मय गांधी को शर्धानजली पी अरपित की साथ ही भारत और बांग्लादेश ने दिल्ली के हैदरबाद हाउस में प्रधान मंत्री मोदी और बांग्लादेश की प्रधान मंत्री शेक हसीना की उपस्तिती में समझोता ग्यापनों और समझोतों का आदान प्रदान किया गया वहीं पियम मोदी ने क्या कुछ कहा आप दे सुनिये मैं प्रदान मंत्री सेख हसेना जी का और उनके प्रतिन्जी मंदल का हारदिक स्वागत करता हूं वैसे तो पिछले लगवग एक वर्ष में हम दस बार मिले हैं लेकिन आज की मुलाकात विशेश हैं क्योंकि हमारी सरकार के तीसरे कारकाल में प्रदान मंत्री सेख हसेना जी हमारी पहली स्टेट गेस्ट है फ्रेंट्स, बंगलादेश हमारी नेबर हुड फर्स्ट पॉलिशी, एक इस्ट पॉलिशी, वीजन सागर और इंडो-प्रसिफिक वीजन के संगम पर स्थीत है पिछले एक ही वर्ष में हमने साथ मिलकर लोक गल्यान के अनेक महत्वपॉन प्रोजेक्स को पूरा किया है अखावडा अगरतला के बीच भारत मंगलादेश का छठा क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक शुरू हो गया है खुलना मंगला पॉर्ड द्वारा भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए कार्गो सुविदा शुरू की गई है मंगला पॉर्ड को पहली बार रेल से जोड़ा गया है तेरा सो बीस मेगावर्ड मेट्री थर्मल पावर प्रांट के दोनों विनिट्स ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है दोनों देशों के बीच भारतीय रुपिये में ट्रेड की शुरुवात हुई है भारत बंगला देश के बीच गंगा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी रिवर कूज को सफलता पूर्वक पूरा किया गया है भारत बंगला देश के बीच पहली क्रॉस बॉर्डर फ्रैंट्सिप पुरी की गई है भारतीय ग्रीड से होते विए नेपाल से बंगला देश तक बीचली निर्याद उर्जाक शेत्र में सब रिजनल सहयोग का पहला उधारण बना है एक ही वर्ष में इतने सारे एरियाद में इतने बड़े इनिसेटिव को जमीन पर उतारना हमारे संबंधों के स्पीड और स्केल को दरसाता है इसके साथ ही पंगला देश के बंधान मंत्री शेख हसीना ने क्या कुछ कहा है आईए सुनते हैं एक ही पंगला जारी कुछ कहा है for inviting me to undertake the state visit to New Delhi. This is my first bilateral visit to any country after Bangladesh's 12th parliamentary elections and the formation of our new government in January 2024. I thank the government of India for extending world hospitality to me and my delegation. Ladies and gentlemen, India is our major neighbour, trusted friend and regional partner. Bangladesh greatly values our relations with India which were born during our War of Liberation in 1971. I recall with gratitude the contribution of the government and the people of India to Bangladesh's independence. P.M. Modi के साथ उपक्षे संबंधों और बादचीत के अलावा शेक हसीना भारत की रास्टपती द्रौपती मुर्मू और उप्रास्टपती जगती भनकर से भी मुलाकात की. पिछले कुछ वर्षों में भारत बंगरदेश ने एतिहासिक संस्क्रती और भौगॉलिक शेत्रों में अपने संबंध मजबूत किये हैं. पिछले साल दोनों देशों के बीच भारत बंगरदेश मैत्री पाइपलाइन का उदगाटन भी हुआ था. बस्वन या अगा में उत्राखंड विदासवा उप्चुनाव के लिए अपने 13 स्टार प्रचारिकों की सूची जारी करती है. मंगलोर सीट पर हो रही उप्चुनाव में बस्वा प्रमुक मायवती और उनके भतीजे आकाश आनंद चुनाप रचार करते हुए निज़र आएंगे. इनके लाबा पार्टी के अनेनेता भी चुनाप रचार करेंगे. मंगलोर विदासवा सीट पर 10 जुलाई को मतदान होना है. इस सीट से बस्वा के टिकेट पर सर्वत करीम अंसारी विधायक चुने गई हैं. अंसारी की निधन से यह सीट खाली हुई थी. बस्वा यहाँ पर काफी मजबूत मानी जाती है. पर्टी को लगता है कि अगर मेहनत की जाए तो दुवारा से यह सीट जीती जा सकती है. पता दे कि बस्वा को लोकसवा चुनाप में एक भी सीट नहीं मिली है. चुनाप के दोरान पूरू मुख्य मंत्री माया बती ने अपने भतीजे आकाश आनंद को अपने उत्रादिकार और पार्टी के नैशनल कॉर्डिनेटर की जिमेदारियों से मुक्त कर दिया था. बस्वा प्रमुक ने पिछले वर्ष दिसंबर महा में आकाश आनंद को अपना उत्रादिकारी घोशत किया था. उन्हें हटाने का यह आश्च्वर एजनक फैसला उस वक्त आया जब देश में लोकस्वा चुनाव के तीसरी चरण के लिए मतदान संपन हो गया था. देश 2024 में केंद्री बजट का इंतिजार कर रहा है. ऐसी में सरकार उस दिशा में तयारी कर रही है. केंद्री वित्य मंत्री निर्मला सीता रमार नेश निवार को बजट पूर बैठक की आदर्शिता की और उन्होंने सभी राज़ों और केंद्र शासित प्रदेशों के व मंत्राले द्वारा इस प्री बजट बैठक का आयोजन किया गया था. आगामी केंद्री बजट 2024 के लिए सभी राज़ों और केंद्र शासित प्रदेशों के वित्य मंत्रियों से सुझाब के लिए वित्य और कॉपरेट मामलों के मंत्रालों द्वारा इह बजट पूर बैठक में राजस्तान से दिया कुमारी और यूपी से सुरेश कुमार खन्ना सहित अन्य राजों के वित्य मंत्री शामिल हुए. वही राजस्तान की डिप्टी सीम दिया कुमारी ने कहा आज केंद्र वित्य मंत्री के साथ बैठक हुई. राजस्तान की ओर से जो भी मांग उसे इस बेटक में रखा गया है, डवल इंजन की सरकार है और हम एक ऐसा काम करें जो राजस्थान की लोगों की अपेक्शाओं पर खरा उतरे, लोगों की मांग पर हमारा ध्यान केंद्रित है। मुझे भी मौका मिला है कि राजस्थान की जो हमारी डिमांड्स हैं, जो मांगे हैं, उनको यहां रखा जाया है। लिए जो भी लोगों के जो मांगे हैं लोगों के काम है उस पे भी हम लोग पूरी तरह से ध्यान दे तो वही हमारा फोकस रहा है आंदर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री Y.S. जगन मोहन रेड़ी की पार्टी Y.S.R.C.P. का ओफिस आज विजयवारा के ताड़े पल्ली शहर में ध्वस्त कर दिया गया Y.S.R.C.P. ने मुख्यमंत्री चंदरभावु नाइडो की पार्टी तेलिकू देशम पार्टी पर बतले की राशिती करने का आरोप लगाया है Y.S.R.C.P. ने आरोप लगाया कि डिमॉलिशन तब भी जारी रहा जब पार्टी ने आंदरप्रदेश रास्थानी शेत्र विकास प्राधी करन की प्रिमिनरी एक्षन की कारवाई को चुनौती देते हुए हाई कोर्ट का दर्वाजा खट खटाया था हाई कोर्ट सभी प्रकार की विध्वन्स गतिविद्यों पर रोक लगाने के आदेश दिये थे जगन मुहन रेडी ने चंदरवागू नाइडू पल आरोप लगाते हुए कहा उन्होंने आंदरप्रदेश में कांड को एक अलग ही इस तर पर पहुंचा दिया है नाइडू को ताना शहा बताते हुए रेडी ने एक्स पर कहा कि वाई इस आर्ट सेभी पार्टी का केंद्रे कारेले ताड़े पली में लगभग बनकर तैयार हो चुका था जिसे उन्होंने बुल्डोसर से किरा दिया इंदरों देश में नीट टेपर में धांदली को लेकर बवाल मचा हुआ है राश नितिक पार्टिय समेथ से एक रोचात्रे सड़कों पर परदर्शन कर रही है और इस मामले में अपनी मांग को उठा रही है तो वही केंद्र सरकार ने अब इस पर नया कानून बनाया है जो ना सिर्फ ऐसी परिक्षाओं में फर्जी वाड़े को रोकेगा बलकि जो भी व्यक्ति या सम्हू इसमें शामिल होगा उसको दस साल तक जेल और एक करोड रुपे का जुर्माना लगाया जा सकता है नीट यूजी और यूजी सी नेट परिक्षाओं में हुई गड़वड़ियों के बाद चल रही जांच और सुनवाई के बीच देश में एंटी पेपर लीक कानून लागू हो गया है केंदर सरकार ने शुकरवार को इस कानून के अधी सूचना जारी की जिसका उदेश्य प्रमुक परिक्षाओं में नकल पेपर लीक और किसी तरह की धांदली पर लगाम लगाना है पेपर लीक और परिक्षाओं में धांदली के खिलाफ ये कानून इसी साल फरवरी में पारित हुआ था जिसे अब लागू कर दिया गया है इस कानून में परिक्षाओं में गड़बड़ी करने वाले व्यक्तियों के लिए कड़ी सजा का प्रापधान है लोकसवा चुनाव के नतीजों पर बीजेपी में मन्थन जारी है उत्तर प्रदेश में बीजेपी को असी में से महज 33 सीटे मिली थी जबकि विपक्ष पार्टी सपाक उसाती सीटे मिली थी जनावी प्रचार अभियान के तोरान बीजेपी ने 400 पार का नारा दिया था और वहीं यूपी में सभी 80 सीटें जीतने का दावा किया था लेकिन नतीजों में बीजेपी को बड़ा चटका लगा यहां तक कि अयोध्या में भी बीजेपी हार गई प्रदेश में बीजेपी के इस प्रदशन को लेकर रास्टे अध्यक्ष रेपी नडड़ा और यूपी के प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष हूपेंदे चौधरी के बीच बैठक कोई सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में हूपेंदे चौधी ने खराब परदशन की नैतिक सिमेतारी ली है बीजेपी रास्टे पदाधिकारियों की बैठक 29 या 30 जून को हो सकती है पदाधिकारियों की इस बैठक में पूरे देश में राज्यवार लोकसवा चौनाब नतीजों पर चर्चा की जाएगी 25 सूत्रों के मताविक 25 जून तक यूपी में लोकसवा चौनाब परणाम पर यूपी बीजेपी की समिक्षा रेपोर्ट तैयार हो जाएगी जिसे दिल्ली में होने वाली रास्ट पदाधिकारियों की बैठक में रिपोर्ट रखी जाएगी मध्य परदेश की मुखे मंत्री डॉक्टर मुहनी आदब ने शुकुरवार को एक साथ कई एहम फैसले लिये उन्होंने कहा कि उच्छ सिक्ष संस्थानों के नियमों के अनुकूल कारे संचालन होना चाहिए महा विध्यालों और विश्व विध्यालों के पदाधिकारी विध्यारतियों के हित में आवशिक विवस्ताय सुनश्चित करें नई सिक्षा नीती के किर्यानवर में मद्य परदेश अग्रणी रहा है इसनाते निरंतर सिक्षा की गुरवक्ता और बहतर प्रवंधर परधाम देना जरूरी है से लेकर अभी तक की गई प्रगती के बारे में सब नाउगत होने के बाद आगाम द्रश्टी से भी कुछ नर्ने किये हैं एक फीजिबिल्टी रिपोर्ट आईए सिमस्त को लेकर के उज्जैन सेंद्वर में भी मेट्रो डालना चाहिए साथ साथ एक विचारा मेरे द्वरा भी दिया गहा है कि मेरे बीच में रेल मंतरी से चर्चा हुई थी कराम दार कि अध्यार पर जिबिंऄर सर्किल स Aegश्टा के माध्यम से एक बड़ी शुविदा दी चाहिए है साथ साथ अभी एक रोप बे अर्थत केबल कार का भी चलंज बड़ा है तो उम्मिद करने काने वाले समय में हमारे बड़े सहरों में जैसे गौलियार जबलपूर इंदोर भौपाल उज्जेन जहां जहां यह बड़े पहमाने पर यातायत की समस्या का समाधान करना है यात को सुगम बनाना हम सब के आउशकता है इस्थानी जन प्रतियों को इस्वास में ले करके हर एक का ट्राफिक प्लान बनवा करके जहां जैसी जरुवत होगी सरकार उससाम आगे बड़ेगी मुख्यमंत्री डॉक्टर यादब ने उच्छ सिक्षा विवाग की गतिविदियों पर वरिष्ट आधिकारें के साथ बैठक के दोरान कहा कि प्रदेश में उतक्रस्ट महाविद्याले प्रारम हो रही है जो प्रदेश की सिक्षा विवस्ता का चहरा बनेंगे ये प्रदेश के अन्य राज़ों के लिए आधर्ट सिक्षन केंदर के रूप में पहचाने जाएंगे इसके लिए उच्छ सिक्षा विवाग के साथ ही अन्य सम्मानित विवागों इस्थानिय प्रेश्वासन विध्यारतियों अभिभावकों और नागरिकों को सजग भूमिक का निभानी है